थैंकी सो मच बहुत सारे सुडेंट्स ने हमारी Gaps Classes की वीडियो देखी और उने का सर आपने Computer Science तो बहुत असान बना दिया है दोस्तों अगर आप First Time Gaps Classes की वीडियो देख रहे हो तो ये Confirmed है Gaps Classes की वीडियो देखने के बाद आपको कहीं और से पढ़ने की जुरुत नहीं पड़ेगी इस वीडियो के अंदर हम Continue करेंगे File Handling के Chapter के साथ इससे Last वाली वीडियो के अंदर बहुत असानी से File Handling का Concept सिखाया और साथ मैं एक Homework का Question दिया था इस वीडियो में सबसे पहले तो हम उस Quotient को Discuss करेंगे और साथ के साथ practical भी करेंगे एक Quotient और दिया जाएगा Homework करने के लिए तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है Homework जो करने के लिए दी जाए उसको जरूर सौल करना चाहे गलत हो और Next वीडियो के अंदर हम उस Part को Cover करे तो दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं स्वागत करना चाहूंगा आपका Gaps Classes के चैनल में दोस्तो फाइल हैंडलिंग की वीडियो में कोशन थोड़े से कम होईंगे डियूरेशन थोड़ी सी जादा होईगी पहले जोको समझाना है और सब्सक्राइब और होईगे और सब्सक्राइब करते हैं तो ये है आज की वीडियो का हमारा next question is question number second. उमीद रखूँगा आप में question लिख लिए होगा, अब हम इसको solve करते हैं. Question कहता है, write a program to input one number from the user and store into the file gaps.txt. इसके अंदर क्या करना है हमें, एक number user से enter कराना है और उसके बाद store करना है, file के अंदर file करना हमें gaps.txt. पहले भी मैंने आपको बताया था first video में कि store करने का मतलब file में write करना. अगर आपने first video नहीं देखी तो ये i button आ रहा है, इस पे आप click करो पहले first video देखना, तभी ये video देखो कि समझ में आएगा, otherwise समझ में नहीं आएगा. तो solve करते हैं हम, क्या लिखा हुआ है, input one number from the user, तो input कराने के लिए हम क्या लिखते हैं, simple input, लिख दिया है, nm is equal to input, enter the number, अब यहाँ पर variable का नाम आप कुछ भी ले सकते हो, मैंने nm ले लिया, आप कुछ भी लिख सकते हो, इस से क्या होगा, एक number enter होगा, अब आते हैं, next line, next, आगे क्या लिखा होगा है, question में, question में लिखा होगा, store करना, file के अंदर, gaps.txt, file में store करने का मतलब, file में write करो, लेकिन हम write भी कप कर सकते हैं, जब तक file को open नहीं करेंगे, हम writing कर सकते हैं, तो first task is, file को open करना, तो यह लिखा, मैंने open, bracket start, bracket close हैं, इसके bracket के अंदर लिखेंगे, किस file में store करना है, तो question में क्या लिखा, gaps.txt, तो open के bracket में हमने लिख दिया, gaps.txt, अब क्या करना है, store करना है, store मतलब write करना है, तो इसका मतलब हमें क्या लिखना है, उसके बाद file के नाम के बाद w, तो लिखा comma double quotes में w, w मतलब write, चीक है क्योंकि write करना तो आगए w, अब इसके equal to के left side में हम एक variable या object ले लेंगे, equal to के left side में ले लिए मैंने fw, आप कुछ भी ले सकते हो, मैंने fw क्यों लिया, f मतलब file, w मतलब write, तो आप कुछ भी लिख सकत कि fw ही लिखना है, you can take any name, अब बाद में यह मत कहना, आपके school में teachers ने, school या college में teacher ने fw की जगा कुछ और लिखवाया, तो आप question raise करो sir, आपने to fw बताया, teacher यह ले रही है, तो आप कुछ भी ले सकते हो, चीक है write, यहां तक clear, अब क्या लिखा हुआ है, store करना है, store नमबर, वो नमबर किसमे input हुआ था हमारा nm में, तो यह आगया हमारा nm, अब यह कहां पर write करना है, file में, तो file जब open करी, तो उसके left side में लिखा हुआ fw, तो नीचे लिख दिया हमने fw dot, इसका मतलब यह क्या बन गया, fw dot write bracket के अंदर nm, that means हम file के अंदर write कर रहे है, यह बन गया, fw dot txt, क्या write कर रहे है, number, number किसमें enter हुआ, nm में, तो यह यहां पर लिखा हुआ है, nm, और सबसे last important point, कि जैसी हमारा file handling में काम खतम होगा, तो हम क्या करते है, file को close करते है, जैसे, अगर आप close नहीं करोगे, तो क्या होगा, काफिस विंस हमें call करोगे, बू वो memory release होगी, कहने का मतलब यह simple language में समझाता हूँ, आप mobile phone use करते हो, game आपने start करी, game खेल रहे होगा, game को आपने minimize कर दिया, बंद नहीं करा, तो क्या होगा, background में memory लेती रहेगी वो, memory use होती रहेगी, तो game क्यों बंद करते हो, जिससे कि जो memory use हो रहे है, वो release हो जाए, मत close नहीं करोगे, तो marks cut जाएंगे, तो इसलिए हम क्या करते है, close करते है, यह लिखा close, कौन सी file को close करना है, gaps.txt, वो जब हमने open करे थी, equal to के left side पे क्या लिखा है, fw, तो यह आ गया fw.close, तो यह बन गया fw.close, इससे क्या हो गया, हमारी file बंद होगी, तो इस program को लिख करो, दोस्तो ध्यान देना, इस program के अंदर एक error है, तो पहले मैं आपको यही करूँगा कि आप pause करो वीडियो को और error निकालो, खुद error निकालने की कोशिश करो, खुद error निकालो कि तो ज़्यादा concept clear होते हैं, और काफी students तो error देखी चुके होंगे, जब मैंने program लिखना start करा था, तो काफी students को समझ आ गया होगा, तो हम समझते हैं, error कहां पर है, उन lines को मैं highlight करूँगा, ये दो lines में error है, तो एक बार आप दुबारा pause करो, सूचो की error क्यों है, इन दो lines के अंदर, ध्यान देना, पहले हम बात करेंगे first line की, first line में error क्यों है, question पड़ो दुबारा question में लिखा होता, write a program to input one number, input कराना है हमें एक number, तो यहां पर मैंने क्या लिखा है, nm is equal to input enter the number, तो इसका मतला जो भी number enter होगा, वो string की form में enter होगा, क्यों, क्योंकि जो input function होता है, वो string की form में लेता है, तो इससे पहले हमें क्या लिखना पड़ेगा, int लिखना पड़ेग अब आते हैं, नीचे वारी लाइन में error क्यों है, जो print nm लिखा है, इस लाइन में error इसलिए है, क्योंकि जब भी आप file में write करोगे, तो आप कभी भी directly कोई numbers write नहीं कर सकते, उस number को string में convert करना पड़ेगा, कहने का मतलब यह, कि जब हम file में store करते हैं, चाए वो number हो, चाए string की format पे, तो जो यह हम nm write कर रहे हैं, यह तो integer है, उपर हमने लिख दिया na ink, तो हमें इसको किस में convert करना पड़ेगा, string की form में, तो इसको write वाले को हटाया, आप क्या लिखा, write लिखा, किस को करना है, nm को यह लिखा, nm, किस में convert करना है string में, तो इसको bracket, इस से पहले ल लिखेंगे, दोस्तो अब आएंगे हम practical part पर, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ideally open करेंगे, यह मैंने window की की दबाई यहां लिख दिया, ideally, तो यह हमारा ideally open हो गया, चिक है, तो हम program किस में लिखेंगे, हम लिखेंगे script mode में, जैसा मैंने last video में समझाया था, तो यह यहां पर मैं फाइल में new file, जैसे new file करा तो यह open हो गया, question क्या था हमारा, input कराना है one number from the user, और store करना file के अंदर, तो पहले जो मैं आपको practical दिखांगा, तो मैं किस form में दिखांगा आपको, आपको मैं दिखांगा, error दिखांगा, कि error क्या आ रहा है, जो मैंने explain करा था, तो यहां लिख enter the number, चिक है यहां था clear, अब उसके बाद क्या करेंगे, file में store करना है, तो मतला file को open करेंगे, तो हमने क्या लिखा था, fw is equal to open, कौन सी file, gaps.txt, comma write करना तो आगया, w, bracket 1, अब क्या करेंगे, open होगी, file में store करेंगे, तो क्या लिखेंगे, fw.write, bracket में, जो भी variable लिए, that is nm, तो लिखा, fw.write nm, और last में क्या करेंगे, हम file को close करेंगे, close करने के लिए, fw.close, यह दिखते है, fw.close, अब हम क्या करेंगे, run करेंगे, तो यह क्या करेंगे, run पे run module, बट वो कहेगा कि पहले program को save करो, तो यह हमारा second program है, तो मैं second program को save करूँँगा, यह हमारा path है, प प्रोग्राम को execute करेंगे, तो वापिस देखेंगे, file के अंदर क्या store हुआ है, यह नहीं हुआ, चीक है, तो यह मैंने copy कर लिया, आप भी कर ले न, अब यहाँ पर मैंने दे दिया, नाम दे दिया, second program है, तो file अंदे का fh2.py, चीक है, अब यह run कर रहा है, कह रहा है, enter the number, मालनो मैंने डाल दिया, hundred, अब यहाँ यहाँ दो error आ गया, क्या error आ गया, उसको मैं highlight कर रहा हूँ, कहता है, write argument, write के बाद bracket लगाओ, मतलब function जो है, argument must be str, कहता है, string होना चाहिए, not int, int नहीं होना चाहिए, तो जैसा मैंने आपको बताया था कि पहले मैं error दिखाँगा, तो जो यह nm है, यह तो integer में है, हमें किसमें convert करना है, string में, तो हम क्या करेंगे, str, तो यह लिखा, str, bracket start, bracket close, अब इसको run करते हैं, save, already save कर दिया हा, अब enter कर रहो हूँ, 100, कुछ और enter करते हैं, मालनो enter कर रहो, 101, और enter, धियान दो, यहाँ पर output कुछ नहीं आया, और error भी नहीं आया, output क्यों नहीं है, क्योंकि हमने कुछ print तो करी नहीं रखा, अब हम देखते हैं, file में क्या वो store हुआ, या नहीं हुआ, कौन सा number हमने enter कर रहा है, 101, तो file कहाँ पर है, पहले मैंने path copy कर से पहले भी वीडियो मैंने आपको explain करागा, तो हम उसी path पे जाते है, file का नाम था, gaps.txt, यह रहा, 101, तो perfect हमने practical भी करा, दोस्तो practical करना बहुत जरूरी है, अगर आप practical नहीं करोगे, तो समझ में नहीं आएगा, practical is important, लेकिन practical करने से पहले आपको register पे करना जरूरी है, क् पे करना जरूरी है, जब आप practical करोगे, error आएगा, तो आप फिर registers में भी change करना, अगर आप directly पहले practical करोगे, error आएगा, फिर changes करोगे, फिर चल जाएगा, तो आप जो code लिखोगे, register पे आप correct लिखोगे, ऐसा नहीं करना, पहले register पे लिखना है, practical करना है, error आएगा, error code ठी करना है फिर रिजिस्टर में चेंज करना ठीक है दोस्तों उमीद रखूँँगा आपको सही से समझ में आ रहा होगा लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप हमसे gaps classes के notes भी ले सकते हो उसका nominal सा amount है description में चेक कर लेना और यह जरूर देख लेना book publish हुई है या नहीं हुई जब आप वीडियो देख रहे हो हो सकता book उस समय published नहीं होई हो और ऐसा भी हो सकता हो गी हो तो बेटर है अगर book publish हुई है तो बेटर है कि आप हमसे book ख्रीद लेना वो ज्यादा बेटर है गा उसमें सारी चीजी होएगी जब तक publish नहीं होती तब तक आपको notes से चलाना पहले register में करना फिर उसके बाद practical करना next video में हम discuss करेंगे वीडियो खतम करने से पहले एक important चीज मैं आपको बता दूँ यह नहीं सोचना की time ज्यादा लग रहा है एक video में हमें question कर रहे है हम साथ में practical भी कर रहे है तो इसलिए time ज्यादा लग रहा है अभी time ज्यादा लग evidence है कि आपको सई से समझाया होगा मेरे को तो बहुत मज़ा है आपको पढ़ा कर और आप लोगों को भी सई से समझाया होगा practical जरूर करना है assignment का question जरूर करना है next video में हम assignment जो दिया करने के लिए उसको हम start करेंगे वैसे तो हम मिलेंगे next video में thank you so much for watching the video of gaps classes झाल